प्रवजूद है एड्वोकेट बानु परताव जी, सर बताएं किस हवाले से प्रेस काउफरेंस करें तो हमने एक आवाज उठाई कि हमारे जजिस जो अलरी बर्डेंट हैं जिनके पास अलरी बहुत रूटीन वर्क है और लोगों को भी काफी यहाँ पे वेट करना पड़ रहा था एक आवाज उठाई वकीलों ने और मीडिया की विसादते इसका मुबारक बास मीडिया को और ह हमारे तैसिल्दार हैं उनको एंपावर कर दिया है वो भी अब लोगों के यह एक आवाज उठाई गई और उसका जो है इंपैक्ट हुआ और वो इशू जो है वो रिजाल हुआ धन्यवाद जाए हमने एक यहाँ परेशानी देखी लोगों की कि यहां बहुत अभी बानु और उन्होंने बहुत ही जल्दी जो है वो अपना यह फैसला है वो बदला कि जूडिशन मैजिस्टेट से अभी बानु जी बतारे हैं को एक इसक्यूटी मैजिस्टेट को इंपावर कर दिया है अब लोगों के लिए असानी हो जाएगी जो एक जो है वरक वो सकता है तो मैं जादा तहर दिल से शुक्रिया आदा करता हूं मीडिया का कि उन्होंने बहुत अच्छा रूप लेक रिया है सबसे पहले मैं तहर दिल से शुक्र गुजारूं एंजी गॉर्मिट का उसके बास सोचल वेलफर डिपार्टमेंट का और सबसे जादा जो है करके उसमें दो पावर्स जो है इन्वाल्फ की हैं एक हमारा फर्सट्रास मैजिस्ट्रेट दूसरा एकसीक्यूटि पावर्स जिसमें क्या होगा तसीलदार नयाव तसीलदार अपने अपने एरिया कि उन एफेड़ेवेट्स को टेस्ट करेंगे जिसके कारण मादा जो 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 हमारे cases टे criminal cases टे civil cases उनको अच्छी तरीके से सुन पाएंगे जाएंगे